राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमें ऐसे कौन से कार्य रोज अवश्य ही करने चाहिए जिससे कि हमारे घर में सुख समृद्धि का वास हो। सबसे पहले तो हमें सुबह उठकर अपने मेन दरवाजे के बाहर एक लोटा पानी अवश्य ही डालना चाहिए। इससे हमारे घर में लक्ष्मी का आगमन होता है और पितर प्रसन्न होते हैं। फिर हमें पूजा पाठ अवश्य ही घर में करना चाहिए। घी की जोत जगाकर या तिल के तेल की जोत लगाकर हमें अवश्य ही रोज पूजा पाठ करना चाहिए। और खाना बनाते वक्त सबसे पहले एक रोटी गाय के लिए अवश्य ही निकालनी चाहिए, जिससे कि घर में सुख समृद्धि आती है और जो भी हमारे फिर रिश्ते बनते हैं वो अच्छे बनते हैं, उनसे हमें ज़िंदगी में फ़ायदा होता है, नुकसान नहीं होता। और एक रोटी गाय की निकालने से कोई ख़ास हमारे बजट पर असर भी नहीं होता, इसलिए अवश्य ही एक रोटी गाय की पहले जब हम सुबह खाना बनाना शुरू करते हैं गाय के लिए अवश्य ही निकालनी चाहिए। और हमें अपने घर में बड़े बुजुर्गों का सम्मान अवश्य ही करना चाहिए। अगर हम अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान करेंगे तभी हमारे बच्चे भी कल को हमारा भी सम्मान करेंगे, क्योंकि हमें भी कल को बुजुर्ग ही बनना है। बच्चे वही करते हैं जो वो देखते हैं, इसलिए उनके सामने कोई भी ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो कि उनके दिल पर नकारात्मक प्रभाव डाले। और हमें घर आए हुए मेहमान का आदर अवश्य ही करना चाहिए। कोई भी घर में आए उसको मान देना चाहिए और जाते हुए उसे सम्मान अवश्य ही देना चाहिए। और हमें कभी भी अपने घर में किसी भी तरह का देखा देखी कोई भी फिजूल खर्च नहीं करना चाहिए। इससे हमारे बजट पर बुरा प्रभाव पड़ता है और बच्चे भी फिर फिजूल खर्ची करना सीखते हैं। जो चीज़ हमें चाहिए वही खरीदनी चाहिए, अनावश्यक देखा देखी चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए।
और हमें कभी भी मंदिर जाते हुए बच्चों को अवश्य ही साथ ले जाना नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि अगर हम मंदिर जाते हुए बच्चों को साथ ले जाएंगे तो उनकी भी भगवान के प्रति आस्था बढ़ेगी और वो कभी भी अपने बड़े बुजुर्गों का अपमान नहीं करेंगे। उनमें सकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश करेंगी, नकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश नहीं करेंगी। और हमें अपने घर में शाम के समय एक सरसों का दीपक मुख्य दरवाजे के बाहर अवश्य ही जलाना चाहिए। इससे घर में सुख संपदा बढ़ती है। जो भी हमारे पास रिश्ते या वस्तुएं होती हैं या संपदा होती है, वो ये दीपक जलाने से बढ़ती है। इसलिए हमें अपने घर के बाहर एक सरसों के तेल का दीपक शाम के समय मेन दरवाजे के बाहर अवश्य ही जलाना चाहिए। इस तरह से अगर हम अपने घर में कार्य करते हैं तो फिर घर में सुख समृद्धि बढ़ती है और कभी भी हमारे घर में किसी तरह का भी कोई भी नुकसान नहीं होता। आशा है कि आपको ये मेरा वीडियो लाभप्रद सिद्ध होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।